हेलो गाइज आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है जैसा के देख पा रहे है मारोधी सुजुगी की रीड्स है 2011 का मोडल है पैट्रोल का रहे है तो इसका मैं एसी चालू रखा हूँ गैस भी सब बाहर बरोबर है एसी चालू है गाड़ी भी चालू है अब है एक ट्रीप मार देता है तो इसका प्रशार सक प्रूलम क्या हुआ है वो बता देता हूं इसका पूलिंगए ट्रविस करेंगे प्रावर्थ की सरथिस सबसे पहले मैं गयास इसका निकाल देता हूँ फिर अग्गे आपको दिखाता हूँ खोलने के प्रोशेशिंग में लेके जाता हूँ तो फिर तो फाइनली मैं इसका गयास कर चुका हूँ प्लसrukt глуб imaging schaut कर डिया हों बाहर से कि मेरे को electric socket और BCM जो उसके बाद मेरेको संपसे पहले यह वाला खुलना पड़ेगा यह बॉक्स छेक्म्स सुख्राइब आपको फोलता हूं पिर अग्चे मैं आपको दिकाता हूं यह बाला कंशोल बॉक्स का जोस तर्ड़ की दर्लब ने की ज़रूलत नहीं अपने को चुलना पड़ेगा तो यह खोलता हूँ फिर अग्य मैं आपको दिखाता हूँ कि तो आपको सब्सक्राइब करोम निकालेंगे इसमें इक यहां लोग दिया हुआ रहेगा यह वाला करोम में ये खोलने के बाद ये बाहर आ जाएगा अपना इधर के खोला नहीं हो तो खोल के फिर मैं बाहर निकल के आपको दिखाता हूँ तो फाइनली ये अपना खोल गया बाहर आ जाएगा ये ये बाहर निकल गया अपनो अब बागी ये सब चीज खोलने के ज़रूरत नहीं है अपने को ये पट्टी खोलना पड़ेगा ये जो बाहर नमबर देख रहे हैं दो दो चार इस साइट भी दो दो चार है ये खोलने के बाद ये डैस्बोर्ड ये एंगल से अधा हो जाएगा और गयार बोक्स को मैं पल Эठी मार दूँगा खोल के तो ये पट्टी के खोलता हूं को तो चारो बारो भी नमबर को दि कुल दिया हूं को अपना आप अपने को गीर बॉक्स का जो दिया है 12 नंबर एक इधर दिया है एक पीछे एनरिकटर 4 दिया है तो 4 खोलता हूं फोल के फिर पर पलटी माल के अग्याग्या आपको दिखाता हूं re- Puis An- хотите shop? आप मैरे को खोलने की जरूरत क्या है? Net- इसब साइड का पैनल खोलना पड़ेगा और यह साइड का पैनल खोलता हूं इसब साइडा खोलने के हुँडना है? हम यहां करत दिकाता हूं When I will make the Fiber ईया दूर जॉइन्ट रहता है यह वाला जॉइन इदर खूट गिल गए आपना इसके बाद यह वाला फाइबा टो एसी निकल जाएगा आपना चिचंगे इसको यह निकल जाएगा तो बाकि आपको मैं है एक यह वाला भी कुलना पढ़ेगा आपको इसके बाद लाशन का देता हूं इसके बाद ये वाला बस बाकी लगभख सब तो फुल चुका अपना और इस्टेरिंग को लम और ये दो बटन का जो है ये डायरेक्शन का और हेटर का केबल का बटन केबल ये जो देख रहे हैं यहां कोलना परेगा आपको और ये वाला तो ये दोनों खोलता हूं और कौन्सी कौन्सी सोकिट निकालना पड़ा है वह सब निकल देखाता हूं तो लगबग मेरा फाइनल डैसबोर्ट लगबग खुल चुका है मैं क्या-क्या खोला हूं वह सब चीज़े मैं आपको दिखा देता हूं तो बाहर से करेंगा बोनेट जो लगी रहती है निकाल दे हैं इसको सब सोकिट के प्रुल्वजिव नहीं कर देखानार हूं हूं बाद ये स्टेरिंग के दुल्वट करके निकाल देने का एक कोजिशन में ताके क्योंके एर बैग है ताके बाद में आपको प्रॉब्लम ना पड़े उसके बाद यह रही ब्लोर का सोकिट जो अंदर रहता है बहुत वह खुलना पड़ेगा बाकी इस साइड का तो सब खुल चुका अपना और यहां एक लखिली परेगी आपका आजवाब इस साइड यह लोर की सोपी सोरी राजिस्टेन की सोकिट और सेंसर तेंपरेचर यानि कुलिंक वैल में जो सेंसर लगी रहती है उसका सोकिट है और यह दोनों हेटर का हेटर का बोलना हेटर का दायरेक्शन का दोनु खोलना पड़ेगा उसके बाद आउस अवर से टुक अंब बारे या खुल लिया हूं सब फाइनली मेरा खुल चुका है तो अब मेरे को डैजबॉट पल्टी मारने की ज़व रहता हूं तो चलो फिर मैं इसको पल्टी मारता हूं फिर अगए तो दीखा था हूं तो finally अपना dashboard खुल गया, निकल गया, अब यह ही climate control unit देख पा रहे हैं तो चलो फिर इसको मैं खोलता हूँ, इसको बाहर से दिया रहेंगा, बाहर से दिया रहता है, nut तो मेरे को call panel खोलने की ज़रूरत है, फिर आपको call panel खोल के फिर मैं बाद मैं आपको दिखाता हूँ, तो पाइनल के call panel खोल चुका हूँ, जैसा कि आप देख पार है, यह रही एक, दर्थ कंबर यह वाल खोलना पड़ेगा, यह वाली, और स्टेक्स लास ओन कर देता हूँ जेना, उसके बाद इसके निचे रहेंगा एक, पीन हो गया अपना टोटल, और एक यह रही चार, और कु खोल के बाहर इसी आ जाएगा अपना climate control लिमित, तो चलो तो यह सब में खोलता हूँ, खोल के आगे आपको दिखाता हूँ, बाहर दिखाया, सब जो कुछ भी दिखाया, खोलने का, पाच नट और सब खोल चुका हूँ, हीटर का पाइप, और एक्सपेंशन वाल के पास का जोईन सब खोल चुका हूँ, अब यह मेरा इसी ली बाहर आ जाएगा, देख पार है बाहर आ चुका, तो चलो फिर इसको मैं फाइनली बाहर लेता हूँ, बाहर लेकर के फिर अग्गे आपको दिखाता हूँ, फाइनली मैं इसका ब्लोर मोटर खोल चुका हूँ, यह इसक तब्रोर मोटर जो फीरेंद को निकालता हूं निखाल के फिर एक में आपको दिखाता हूं देख पार है कैसा दिख रहा है कशलो फिर में उसका कुलिंद को निकाल था हूं लेकिन बुत ॲिंद को में कुछ भी फॉल्ट किसमा है यह वाली जो हीटर का जो फ्लैप यह बीच में आके अटका होआता इस वगे सेrade को करना है करना नहीं हो चलो देख प ANYले को स्टार्टिंग करना है बड़के किसी को करना नहीं तो इसकोल कर दांक हो तो आत्सवीर पारइं कुलिंग कॉल बिल्कुल के बारे मैं बोल दिया था कुणकि हावा न का एर का फ्लो कम आ रहा था तुस होएसे मैं सर्विस के बारे में आपको बोला था तो मेरे को ये सब खिलीन करना पड़ेगा आथि अगे आपको दिखाता हूं तो फिली मैं इसको फ़िल्द कर दिया हूं जैसा कि आप देखा थै कि रीश उगरे लगा दिया हूं अब मेरे कोׁट डालने का है तो चलो फिर मैं डाइजबूट बाहर से जो जो से दस नमद नुट दिया था सब फिट कर दिया उँ अब डाइजबूट डालके फिर अग 그대로 दिखाता हूं तो फ्राइनली डाइजबूट डाल चुका हूँ जिएसाक यह आपके लिए बंगे तो फाइनली देख रहे हैं अब पूरी डेजबोट फिट हो चुकी अपनी देख पार है पूरी डेजबोट फिट कर चुका हूँ और मैं इसको बैटरी का वायर भी लगा चुका हूँ अब मैं इसको वेक्यूम में लगाने जा रहा हूँ करना है क्योंकि लिक टेस्ट के लिए कुछ तो था नहीं इसमें तो इस वजह से मैं इसका सबसे पहले वेक्यूम में लगा दिया हूँ यह लगाने जा रहा हूं तो चीजा मैं आपको दिखा देता हूं तो चलो बाहर चलते हैं कार भी देख पार है तब फिट हो चुका है और लॉग हाई दोनों लगा के रखा हूँ और मशीन लगी हुए उद्धर कि दस मिनट के लिए वेक्यूम ले ले रहा हूँ तो चलो फिट 10 मिनट बाद अपुन मिलते हैं सब बाहर का सब हिटर हो गए अगर सब फिट हो चुका है है तो चलो फिर मैं गैस चार्जिंग हो गए है आगे करके फिर दिखाते हूं आपको तो अपना फाइनली वेक्यूम अब मैं इसको गैस चार्जिंग को ले लेता हूँ चार सो विराम गैस मारूं गैस में में गैस मारने से पहले आईल मार देता हूँ थोड़ा सा गैस फिल हो चुका और एक भाई यह बटन के बारे में कॉमेंट किया था कि यह बटन काहे का है तो यह बटन है अपना जैसे क्लाइमेट अगर ठंडी हो गए रहती है न तो स्लेंडर के अंदर मसिन के अंदर गैस जो एक जगे जमा हो जाता है नहीं लिक्वीड फॉर्म में सिलेंडर में रहता है तो यह बटन ओन करके लिक्वीड फॉर्म को गैस फउर्म में च्रेंज गरता है तो चलो फिर अंदर गारी चालू करते हैं गारी चालू करके कुलिंग तंपरेचर हो गड़े चेक करते हैं कि इतना कुलिंग तंपरेचर आ रहा है नहीं आ रहा है तो चलो फिर अंदर गारी चालू करके कुलिंग तंपरेचर मैं आपको दिखाता हूं तो हेलो दोस्तों अदर आ चुका हूं और गारी अपनी ये भी चालू है एसी चालू रखा हूं कुलिंग टेंपरेचर देख लिजे आप 8.3 कि 8.4 ट्रिप मार चुका है अभी कॉंप्रेसर लगवक्त साथ तक आएगा इसका कुलिंग जो के मैंने पहले आपको बता दिया था कि साथ छे साथ तक कुलिंग टेंपरेचर आएगा इसका 8.2 तक आचुका 8.1 जो के पहले कुलिंग टेंपरेचर इसका कितना आ रहा था आपको मैंने दिखा था चौदा पंदरा के बीच था उससे नीचे कुलिंग आई ही नहीं रहा था क्यूंग नहीं आ रहा था क्यूंकि इसका जो है ना हीटर का हीटर का जो फ़लेफ है ना आधा पूरा बंद नहीं होता था है यानी कुलिंग पे आप उसके लेता है ना इसको तो यहां आकर कि पूरा फुलेफ जो जाकर के बंद हो जाना चाहिए प्रॉपर तरीके से बंद नहीं हो रहा था इस वज़े से हीटर já Test कुलिंग दोनू मिक्स हो रहा था इस वोगय होग आ रही थी तो मैंने आपको दिखाया भी लाइब करकर के क्या हो रहा था तो ये सब चीजैं में आपको इसलिए दिखा रहा